नमस्कार मेरे नाम है गौरव और आप देख रहे हैं TV24 नेटवर्क रिंकु सिंग का तुफान आया छको ने कोहरा मचाया और एक नहीं सूरी कुमार यादव स्काई के दो-दो रिकॉर्ड तोड़ कर दिखाया सिर्फ एक मैच में वो भी बिना 50 बनाए हुए है जी हाँ साफ तवर पर अगर आप देखेंगे तो एक नहीं दो रिकॉर्ड तोड़े हैं सूरी कुमार यादव के वो भी विदावट आ स्कोरिंग आ 50 तो आप बात करते है कौन से रिकॉर्ड तोड़े है यहाँ पर सूरी कुमार यादव के किस तरहा से तोड़े है और क्या कुछ किया यहाँ पर रिंकु सिंग ने कल के मैट में जिमबाबeking के खिलाफ कि पहले मैट में जब नहीं चले थे तो लोगों ने सवाल खड़ी करने शुरू कर दिये थे रिंकु सिंग ने ये गलती कहीं वो गलती की लेकिन रिंकु सिंग आया रिंकु सिंग चाहे अब बात करते हैं रिंकु सिंग की तो उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो जल्दी से कर दीजिए वीडियो पसंदा है तो लाइक करना बिल्कुल ना बोले अब बात करते है रिंकु सिंग ने कौन सा रिकॉर्ड तोड़ा सबसे पहला तो रिकॉर्ड तोड़ा है कि 200 ओवर में सबसे ज्यादा स्ट्राइक रेट का जिहा इसने पहले सूरी कुमार यादव का स्ट्राइक रेट था 321 का 200 ओवर में लेकिन यहाँ पर रिंकु सिंग का स्ट्राइक रेट जो अब है 200 ओवर में वो हो गया 336.36 अब बात करते हैं दूसरा जो उनका रिकॉर्ड था दूसरा रिकॉर्ड साफ़ थोड़ायाया यह सूरी कुमार यादव का छक्को के मावले में 1900 और 20 ओवर में हम सभी को पता है कि सूरी कुमार यादव ने बहुँ सारी पारियां खेली है उनकी 62 पारिया होई है सुरी कुमार यादव की और उन्होंने 19-20 ओवर में 14 छक्के लगाए हैं लेकिन अगर हम on the other hand बात करते हैं रिंकू सिंग की तो सिर्फ 48 पारियां खेली हैं अभी और 17 छक्के जड़ चुके हैं 19-20 ओवर में और मुझे नहीं लगता कि रिंकू सिंग बहुत ज़्यादा दूर है कि हार्दिक पांडया का रिकॉर्ड भी तोड़ देंगे जिस तरह से वो छक्के लगा रहे हैं अभी इस मैक्स की बात करें हैं रिंकू सिंग की आना काफी होगा जिस तरह से वल्ले बाजी कर रहे हैं एक के बाद एक सारे रिकू सिंग तोड़ते जा रहे हैं रिंकू सिंग और उस कठिन जगा पर बल्ले बाजी कर रहे हैं जो आसान नहीं होता है, फिनिशिंग करना, वो रिंग कुसिंग कर रहे हैं, तो आप बताईए आपको क्या लगता है, क्या वाक़ी रिंग कुसिंग, हादिक पान्डे का रिकॉर्ड तोड़ सकते हैं, या फिर ने, जो भी आपको लगता है, जल्दी लिए कॉमेंट करके बत झाल झाल